देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्रीन नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्म में भारत की गत नौ वर्षों की यात्रा तेज, सर्वांगीन और सर्वस्पर्शी विकास की शांदार मिसाल है बीते नौ वर्षों में देश में अभूत पूर्व गती से इंफ्रस्ट्रक्चर का निर्मान हुआ है गरीब कल्यान के लिए संकल्प बद्ध प्रयास हुए है साथ ही लगातार बड़े पैमाने पर उद्यमिता, रोजगार और स्वरोजगार के अवसरों का स्रिजन हुआ है युवा देश को युवा शक्ति के सामर्थ का भरपूर लाब मिले और विकसित भारत के विराट संकल्प की सिधी में कर्मठ कर्मयोगी अपना एहम योगदान दें इसी सोच के साथ प्रधान मंत्री मोदी जी ने एक साल के अंदर दस लाख लोगों को सरकारी नौकरियां देने का एक विशाल लक्ष रखा रोजगार मेला सरकारी नियुक्तियों की प्रक्रिया को तेज, सरल और पारदर्शी बनाने की दिशा में की गई एक अभूत पूर्व पहल है इस बार हमने ने तै किया कि इकट्थे नियुक्ति पत्र देने की परंपरा भी शुरू की जाए ताकि डिपार्टमेंट में भी टाइम बाउंड प्रक्रियां पूर्या करने और निर्धारित लक्ष को जल्द से पार करने का एक सामुहिक स्वभाव बने सामुहिक प्रयास हो इसलिए भारत सरकार में इस तरह का रोजगार मेला शुरू किया गया पहले की धीमी और ओफलाइन नियुक्ति प्रक्रिया को समाप्त कर तक्नीक अधारित और समय बध्ध भरती प्रक्रिया अपनाई गई है इससे बनेमित्ता की संभावना खत्म हो गई है और मेरिट का सम्मान सुनिश्चित हुआ है अब भारत सरकार हर महीने संपूर्ण चैन प्रक्रिया के साथ रोजगार देने के लिए तेज प्रयास कर रही है रोजगार मेला सिर्फ एक सर्टिफिकेट देने का उत्सव नहीं है एक डेडलाइन का दूसरा नाम ही रोजगार मेला है जिसके तहद एक निश्चित दिन पर सभी नियुक्तियों से संबंधित प्रोसेस पूरा करना होता है रोजगार मेला से ये कर्तव विबधता सिस्टम में आई है और वो एक नई उर्जा से काम करने लगा है ये मेला युवाओं के सशक्ति करण का माध्यम भी है अलग-अलग राज्य सरकारें और विभाग भी रोजगार मेलों का आयोजन कर रहे हैं आज भारत सरकार के विभिन्न विभागों में एक साथ 71,000 से भी अधिक नव नियुक्तों को नियुक्ती पत्र मिल रहे हैं सिस्टम से जुड़कर किस तरह से काम करना है, कारिस्थल नैतिक्ता क्या होती है और मानव संस्थान नीतियां क्या है नई भूमिका के उचित निर्वहन के लिए कर्म योगियों को इन विशियों की समझ होना जरूरी है इसलिए इन सभी विशियों के बारे में एक ओनलाइन मॉड्यूल कर्म योगी प्रारंभ के माध्यम से प्रशिक्षन भी दिया जाना तय है रोजगार मेला के तहट चैनित अभ्यर्थियों को मिल रहे अपॉइंट्मेंट लेटर्स इन हकदारों और उनके परिजनों के लिए एक प्रकार से आनंद और बेहतर कल का आमंत्रन है